पाच बातें तो बिल्कुल जीवन में छोड़ दीजे आप, गारंडी लेता हूँ, तुम 6 महीने अपने उपर काम करके देख लो, अगर तुम्हारी जिन्दीगी ना बदले, तुम जीते तो सबके रिष्टेदार, और तुम हारे, तो तुम निकम में, तुम बेकार, 95% लुआ धरा, 9% पाच चीजे पाच बुद्र पांच वोज ने का पाच चीजे छोड़ दू, चारन वह उन ने खाए, एक मैंने अपनी तरफ से जोड़ दिया है, उन्हें का चार चीज़े छोड़ दो और ध्यान लगना शुरू हो जाएगा मन ध्यान लगना मतलब मन तुम्हारे कबजे में आना शुरू हो जाएगा पहली चीज जो 95% लोग ये गल्दी करते हैं पहली चीज दूसरों के मन में क्या चल रहा है सर अपने मन में तो आप देखी नहीं पाते दूसरे के मन में ये एक ऐसी चीज है जो लोगों को बेचैन रखती है ये मन को भटकाने में सबसे एहम भूमी का निभाता है अगर आपने ये छोड़ दिया किया रहे मामा जी आये थे और हमने उनके सामने का हम तैयारी करने जा रहे हैं तो मुस्कुराने लगे हम समझ गए हो क्या सोच रहे हैं अब तुमने वो जो सोचा कि उनके मन में क्या चल रहा है और अगर वो नेगेटिव सोचा अस्तेरो आज की डेट में 95 परसेंट लोग इस कंट्री में सिर्फ इसलिए परेशान है क्योंकि उनको पता है दूसरे के मन में क्या चल रहा है तुम सिर्फ ये देखो कि तुम्हारे मन में क्या चल रहा है 95 प्रतिशत लोग है अरे हम जानते हैं तुम्हारे मन में क्या चल रहा है दूसरों के प्रति इतना लगाओ अब तुम ध्यान करने बाटे अब तुमने सोचा कि जब हमने कहा दिल्ली पढ़ने जा रहे हैं तो मामा जी हस रहे थे उनको लग रहा था मेरा सेलेक्शन अब तुम नहीं ध्यान कर पाओ ध्यान मतलब मन का शांत होना मन कब शांत होगा जब वो बाहर उल्जेगा नहीं मन की शांती सिर्फ एक चीज पर डिपेंड करती है कि वो बाहर उल्जे ना बड़े सारे स्टूरेंट आज में छे बज़े शाम को एक वेबिनार ले रहा था कि मेरे घरवाले एक खायन साहब ते उन्हों नम से कहा कि मेरे घरवाले समझ ही नहीं पा रहे हम क्या करना चाहते हैं भाईया यह तुम्हारे घरवाले नहीं सबके और खासकर मिडल क्लास फैमिलियों में जब उनके बच्चे बहुत बड़ी बड़ी बाते करने लगते हैं तो आम तोर पर माबाप डर जाते हैं कि डिस्टर्ब हो गया है कि यह छोड़ो सर कि सर यह चीज़ छोड़ो आपके जीवन की पचास परसेंट दिक्कतें खतम हो जाएगी कि दूसरे के मन को पढ़ने की कोशिश मत करो कि सुल्तानपूर बसड़े पे सुल्तानपूर एक डिस्टिक है यूपी में वागे पस्ट इस्टेशन पर लड़की खड़ी थी उस लड़की के सामने एक लड़का खड़ा हुआ था तो लड़की एक बैग उस लड़के के पास गई और उनने एक लड़के को एक तमाचा मारा खी चीए तो जोगल बहुत कर लोग ख़़े थे वो आगे भाग के तुरन कि क्या कि बोली यह दस मिनट से मुझे घूर जा रहा है कि मैटम यह अन्दा है कि इसके दोनों आखे नहीं है मैटम यह बगल में इसका घर है यह निकला है कोई नो कोई आराओ का पीछे से इसे कहीं ले जाने के लिए गली है गली में उसका मकान था